उत्तर प्रदेश विधानसभा का विशेष सत्र समाप्त हो गया है, लेकिन विपक्षी दलों ने सरकार पर सदन को कम दिनों तक चलने का आरोप लगाया है और इन्हीं सब मुद्दों को लेकर यूपी कैबिनेट के मंत्री सुरेश राणा से खास बातचीत की हमारे संवाददाता नरेंद्र यादव ने।
आज विशेष सदन का समापन हो गया है, लेकिन विपक्षी दलों का आरोप है कि वो वार्ता करना चाहते थे और तमाम चीज़ें जो थी उस पर डिस्कस करना चाहते थे। सदन कम समय तक चला, इस पर हम बात करेंगे। सुरेश राणा कैबिनेट मंत्री हैं। विपक्ष का यही आरोप है कि समय नहीं दिया गया, बहस नहीं की गई, सरकार भागती दिखी।
नहीं, मैं केवल इतना कहूंगा कि जब भी सदन में गरीबों के, शोषित वंचित लोगों के लिए, पिछड़ों के लिए, दलितों के लिए जब भी सदन में चर्चा होती है, तभी हमेशा विपक्ष हल्ला करना, बवाल करना और चर्चा से भाग जाना, ये विपक्ष का स्वभाव है। पूज्य गांधी जी के जयंती के अवसर पर सदन में चर्चा होती है तो गांधी टाइटल लगा करके देश में वर्षों तक राजनीति करने वाले लोग सदन का बहिर्गमन करते हैं। और जब भी लोहिया के विचारों पर, जब भी बाबा साहब के विचारों पर, जब भी कोई विकास की चर्चा होती है, तभी सदन में एक हंगामे का माहौल खड़ा कर देना और कुल मिलाकर के विपक्ष का स्वभाव चर्चा में हिस्सेदारी का नहीं है। और उसका सबसे बड़ा कारण है कि उनके पास चर्चा में बोलने के लिए कुछ है नहीं, विकास से उनका वास्ता है नहीं, विकास से उनका मतलब रहा नहीं, और लगातार उपद्रवियों को पीछे से उकसाना, उनका संरक्षण करना, ये कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी का व्यक्तिगत अपना स्वभाव है, इनका डीएनए बना हुआ है और इनसे यही उम्मीद की जा सकती है। जो लोग आतंकी हमले में शामिल लोगों के मुकदमों की वापसी की पैरवी कर सकते हैं, उन लोगों से और क्या उम्मीदें की जा सकती हैं। इसलिए मैं केवल इतना कहूंगा कि उनका ना किसी चर्चा से मतलब है, ना किसी विकास से मतलब है। परिवारवाद के आधार पर राजनीति को आगे बढ़ाना और कुल मिलाकर के केवल वोट की राजनीति हर समय करना, वोट बैंक के आधार पर राजनीति को आगे बढ़ाना, यही उनका स्वभाव है।
विपक्ष का जहां दावा है कि उन्हें समय नहीं दिया गया, वहीं सत्ता पक्ष का कहना है कि विरोध करना उनकी परंपरा बन गई है और लगातार गरीबों के प्रति जो प्रस्ताव होते हैं, सरकार जो काम करती है उसका भी विरोध करते हैं। कैमरामैन प्रियांशु के साथ Narendra Yadav, R nine TV, Lucknow.